2024 की Action Crime और थ्रिलर मूवी rebel ridge. Hello दोस्तों, Movies Review के एक और नए वीडियो में स्वागत है आपका। मैंने नेटफ्लिक्स पर आई 2024 की rebel ridge नाम की एक मूवी देखी। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसी है ये मूवी, इसकी हिंदी डबिंग कैसी है और क्या आपको भी इस पर अपना वक्त देना चाहिए या नहीं। उससे पहले दोस्तों, हर बार की तरह बिना स्पॉइलर दिए इसके स्टोरी को समझते हैं। सो फ्रेंड्स, इस मूवी की कहानी में हम देखते हैं कि टेरी नाम का एक बंदा अपने कजिन को जेल से छुड़ाने की कोशिश करता है, लेकिन वहां की पुलिस ऐसा नहीं चाहती कि उसका कजिन जेल से छूटे और जो कोई भी टेरी और उसके कजिन की हेल्प करने के लिए आगे आता है उसे भी प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती है। अब पुलिस वाले टेरी के कजिन को छोड़ना क्यों नहीं चाहती और ऐसा क्या रीजन है जिस वजह से बाकी लोग जो इनकी हेल्प करते हैं उन्हें भी प्रॉब्लम्स आती है, यही सारी चीजें हमें देखने को मिलती है इस मूवी में। अब बात करते हैं इसमें क्या अच्छा था और क्या बुरा। सो फ्रेंड्स, इस मूवी की लेंथ दो घंटे ग्यारह मिनट्स की है और इसकी स्टोरी की बात करें तो स्टोरी ठीक है, करप्शन पे बेस्ड है और इसकी स्टोरी बिना कोई फालतू के सीन दिखाए ही बिल्कुल पॉइंट से शुरू होती है और जिस तरह से इसे एग्जीक्यूट किया गया है आप ये जानने के लिए क्यूरियस हो जाओगे कि आगे मूवी में क्या होने वाला है और यही क्यूरियोसिटी ऑडियंस को मूवी से कनेक्ट करके भी रखती है। इसकी सिनेमाटोग्राफी और प्रोडक्शन क्वालिटी अच्छी देखने को मिलती है, साथ में एक्टर्स का परफॉर्मेंस भी इसमें बेहतर मिलता है देखने को और कैरेक्टर डेवलपमेंट भी अच्छा किया गया है जिससे ऑडियंस कैरेक्टर के साथ खुद को अटैच फील करेंगे। पर जैसे मैंने एज्यूम किया था इसमें Action को लेके, Action इसमें बस दो जगह पर ही देखने को मिलता है, ज्यादा स्ट्रॉन्ग Action नहीं पर ठीक ठाक है, डिसेंट सी है। इसके अलावा जब टेरी की रियलिटी खुलती है सबके सामने कि ये कोई नॉर्मल इंसान नहीं बल्कि एक्स सोल्जर है जो काफी खतरनाक है, उस टाइम मेरी एक्सपेक्टेशन थोड़ी हाई हो गई थी कि अब कुछ इंटरेस्टिंग मिलेगा देखने को, लेकिन फिर जैसे जैसे मूवी आगे बढ़ती है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तो डिलीवर नहीं करती ये मूवी, बस नॉर्मल से चलती है इसकी स्टोरी। अब बात करें नेगेटिव्स की तो जैसे इसे स्टार्टिंग में प्रेजेंट किया गया था हमारे सामने और थोड़ी सस्पेंसफुल स्टोरी की वजह से मूवी कनेक्टेड तो रहती है ऑडियंस के साथ, लेकिन बीच बीच में इसकी स्क्रीन प्ले थोड़ी स्लो फील भी कराती है और इसकी एंडिंग को भी थोड़ा और बेहतर किया जा सकता था जो कि इंप्रेसिव नहीं लगी मुझे। फिर भी अगर पूरी मूवी को एक लाइन में रिव्यू करो तो ये एक डिसेंट सी वन टाइम वॉच मूवी है। वैसे इसकी हिंदी डबिंग काफी बेस्ट की गई है और इसे आप नेटफ्लिक्स पर हिंदी की ऑफिशियल डबिंग में देख सकते हैं। अब बात करें पेरेंटल गाइडेंस की तो इसमें कोई एडल्ट लैंग्वेज और कोई एडल्ट सीन देखने को नहीं मिलता, तो आप चाहो तो इसे फैमिली के सामने भी देख सकते हैं। अब मेरी ओपिनियन है इस मूवी के लिए तो वैसे ऑडियंस जिन्हें सब कुछ फास्ट पेस में चाहिए और मूवी में थोड़ा मांस मसाला भी हो, वैसे ऑडियंस इस मूवी को स्किप कर सकते हैं और बाकी ऑडियंस जिन्हें आराम से सस्पेंसफुल वाला स्टोरी देखना पसंद है वो इस मूवी को एक बार चेकआउट कर सकते हैं। अब इस मूवी को मेरी तरफ से रेटिंग दूंगा 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और रिव्यू अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, जय हिंद।